Hello and welcome back everyone, this is Profit Provider. और कल भाई साहब थर्सडे को इतने लोगों ने अपना पैसा लॉस किया है कि कुछ पूछने की बात नहीं है। बहुत लोगों के मेरे पास में कमेंट आए और कल के दिन में मैंने सिग्नल्स भी नहीं प्रोवाइड किए थे। उसकी वजह क्या है सब हम इस बात में डिस्कस करेंगे।
कुछ भी।
जैसे कि थंबनेल और टाइटल देखकर आप समझ गए होंगे कि हम क्या डिस्कस करने वाले हैं। और ये इतना बड़ा पॉइंट है कि आप सब लोगों को इसके बारे में पता ही होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि न्यूज न्यूज एक ऐसा इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि आपके जो भी टेक्निकल एनालिसिस है उसकी ऐसी की तैसी कर देता है और कुछ भी वहां पर प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं करता है।
ठीक है, समझ गया।
तो एनालिसिस कैसे करते हैं न्यूज का वो सीख रहे हैं। और कल जिन लोगों ने लॉस किया है उन लोगों के लॉस के पीछे सिर्फ एक रीजन था, एक सबसे बड़ा रीजन वो है कि उनको news analysis करना बिल्कुल नहीं आता था। इस वजह से ये अर्जेंट video मैं बना रहा हूं, जिसे मुझे लगा कि ये video आप लोगों के साथ में शेयर करना अति आवश्यक है, क्योंकि ये शायद एक छोटा पॉइंट है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपको देखो न्यूज चेक करने के लिए दो वेबसाइट ऐसी हैं जो कि आपकी हेल्प कर सकती हैं। एक है फॉरेक्स फैक्ट्री डॉट कॉम और दूसरी है इन्वेस्टिंग डॉट कॉम, जो सबसे ज्यादा मेजर तरीके से यूज किया जाता है, जो ज्यादा ट्रेडर्स इंक्लूडिंग मी, मैं भी इन्वेस्टिंग डॉट कॉम को यूज करता हूं, क्योंकि इन्वेस्टिंग डॉट कॉम का जो यूजर इंटरफेस है काफी इजी है और इसको समझना भी बहुत इजी है। अभी हम इन्वेस्टिंग डॉट कॉम के हिसाब से देखते हैं कि आप कैसे news analysis कर सकते हो और फालतू के लॉसेस से बच सकते हो। अभी सबसे पहले आप लोगों को अपने प्ले स्टोर पे चले आना है, ठीक है। प्ले स्टोर पर आने के बाद यहां पर सर्च कर लेना इन्वेस्टिंग डॉट कॉम ऐप। ये कुछ भी ना करना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दिया हूं, वहां पर जाकर के डायरेक्ट ओपन कर सकते हो। इन्वेस्टिंग डॉट कॉम एंड्रॉइड और आईओएस दोनों के लिए अवेलेबल है, कहीं से भी डाउनलोड कर सकते हो। ओपन करने के बाद अब इंटरफेस आप लोगों के सामने लॉगिन वगैरह करना आएगा। आप लोग इतने अच्छे ट्रेडर हो, लॉगिन तो कर ही लोगे। अब भाई साहब लॉगिन जब कर लोगे तो कुछ इस तरीके का आपको पास इंटरफेस मिलेगा। अब ऐसा इंटरफेस मिलने के बाद नीचे राइट साइड कॉर्नर में जो नीचे मोर का ऑप्शन है इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद आप लोगों को लाइव मार्केट्स में एक ये कैलेंडर्स का ऑप्शन दिख रहा होगा। कैलेंडर्स के ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। कैलेंडर्स के ऑप्शन में जैसे ही क्लिक करोगे भाई साहब काम खत्म आपका, अब कुछ नहीं करना। अब news analysis अब यहां से सीखो कैसे करनी है। अब यहां पर देखो ऊपर कई सारे ऑप्शन है, yesterday, today, tomorrow, this week, ये कई सारे यहाँ पर ऑप्शन है, अपने अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हो कि कब का आपको न्यूज चाहिए। आज जैसे मुझे यस्टरडे का नहीं टुडे का न्यूज चाहिए, तो अभी समय क्या हो रहा है दस बज के फोर्टी थ्री मिनट, ठीक है। तो अभी यहाँ पर हम जाते हैं नीचे स्क्रॉल करते हैं तो टेन फोर्टी थ्री यहाँ पर सर्च करते हैं तो कहीं ना कहीं न्यूज आज की फिलहाल खत्म हो चुकी है, क्योंकि जो आखिरी का न्यूज था वो था बाईस बज के तीस मिनट के लिए आज का। तो बाईस बज के तीस मिनट जैसे कि ऑलरेडी हो चुका है, पास हो चुकी है, ठीक है। अभी जैसे कि यहाँ पर न्यूज अगर आज की देखे कैसे एनालिसिस करेंगे तो आज न्यूज क्या था, यूरो में देखो बारह बज के तीस मिनट पर न्यूज था, फिर टीएचबी कोई होगा पेयर, ठीक है। उसके बाद में यूरो तेरह बज के तीस मिनट पर, तेरह बज के तीस मिनट पर, अब एक बात बहुत ध्यान से सुन लो, अगर मेजर न्यूज जैसे कि स्क्रीन पर देख पा रहे हो 18 बजे इतनी सारी न्यूज हैं आपको देखने को मिल रही है, मेजर न्यूज यूएसडी के पेयर में, यूरो के पेयर में देखने को मिल रही है, तो वो पूरा market हिला करके रख देती है। आप चाहे यूरो सीएडी में ट्रेड कर रहे हो, लेकिन अगर मेजर न्यूज यूएसडी market में है तो वो आपका यूरो सीएडी का भी market हिला देगा, क्योंकि कहीं ना कहीं सारा market जो है इंटरलिंक्ड है, एक दूसरे से कनेक्टेड है। तो इस बात को जरूर ध्यान रखो, मेजर पेयर में अगर आ रहा है न्यूज तो आपको ट्रेडिंग किसी भी पेयर में नहीं करना चाहिए। अब यहां पर एक फैक्टर यहां पर देखने को मिल रहा होगा कि जैसे कि यहां पर देख पा रहे हो, अगर हम बीआरएल की यहां पर बात करें तो बीआरएल में साढ़े सत्रह बजे देखो जो सेवनटीन थर्टी लिखा उसके नीचे देखो एक बुल बना हुआ है ना, वन बुल बना हुआ है। लेकिन वहीं देखें सत्रह बज के पैंतालीस मिनट पर यूरो में तीन बुल बने हुए हैं। तो ये जो सिंगल बुल, ट्रिपल बुल या फिर सीएडी में सत्रह पैंतालीस पर डबल बुल, ये जो वन टू और थ्री बुल ये जो दिख रहे हैं ये बताते हैं कि ये जो न्यूज आने वाली है ये आपके market में कितना बड़ा इंपैक्ट डालेगा। वहीं अगर बात करें जैसे कि ये आप बीआरएल देख लो, साढ़े सत्रह बजे का सिंगल बुल है, मतलब market में इंपैक्ट डालेगा, और बीआरएल है इससे कुछ खास फर्क पड़ने वाला नहीं, तो बीआरएल का भी जो भी पेयर होगा उसी में इंपैक्ट डालेगा, हल्का सा इंपैक्ट, वन बुल है हल्का सा इंपैक्ट। उसी के बाद में यूरो का पेयर में सत्रह बज के पैंतालीस मिनट पर डबल बुल का न्यूज है, ठीक है, डबल बुल मतलब मीडियम, मीडियम लेवल का उसमें फर्क डालेगा, डालेगा जरूर। अब वहीं नीचे आ जाओ भाई साहब, यू, यूएसडी पर देख रहे हो लगातार triple bull, triple bull, triple bull, triple bull, triple bull, double bull, triple bull, ये देखो कितनी सारी न्यूज 18 बजे ही एट अ टाइम एक ही पेयर में है, मतलब इसको ऐसे ऐसे करके पूरा का पूरा सत्यानाश कर देंगी। वैसे यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज भी आती हैं, जैसे एनएफपी की ट्रेड जब आप लोग करते हो। अच्छा, कुछ लोग बोलेंगे कि कैसे हम पता लगा सकते हैं कि कौन सी इंपैक्ट न्यूज की वजह से किस हिसाब से market ऊपर जाएगा नीचे जाएगा। देखो उन चीजों को एनालाइज करने के लिए हर न्यूज को हमें अपने हिसाब से देखना पड़ता है कि जो न्यूज रिलीज होने वाली है वो करेंसी के फेवर में रहेगी या फिर अगेंस्ट में रहेगी, क्योंकि हर न्यूज का अलग अलग होता है टाइप। तो यहाँ पर समझा पाना मुश्किल है कि कौन सी न्यूज किस हिसाब से आप एनालिसिस कर लेते हो। लेकिन बस इतना मान लो कि अगर न्यूज टाइम है तो न्यूज टाइम पर आपको ट्रेडिंग नहीं करना है। अगर मान के चलो कोई भी न्यूज है 18 बजे, ठीक है, तो आपको 18 बजने के 10 मिनट पहले और 18 बजने के बाद 10 मिनट में ट्रेडिंग नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि market जो है बहुत ज्यादा फ्लक्चुएशंस बिफोर न्यूज टाइम और आफ्टर न्यूज टाइम में हैवी दिखाता है, उसकी वजह से आपके टेक्निकल्स फेल हो जाते हैं। तो इस चीज का खास ध्यान रखना। और जैसे कि किसी भी पेयर में यूएसडी में है तो आपको 10 मिनट पहले ट्रेड नहीं करना है यूएसडी के किसी भी पेयर में, और 10 मिनट बाद भी यूएसडी के किसी भी पेयर में ट्रेड नहीं करना है। तो इतनी छोटी सी जानकारी आपका बहुत बड़ा लॉस होने से बचा सकती है। अच्छा, न्यूज के अलावा भी market कई तरीके के फैक्टर में डिपेंड करता है कि market सही है या खराब। अगर आपको सारे फैक्टर्स नहीं पता है कि market कैसे पहचाना जाता है कि सही है या फिर खराब, उसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो मैंने बना दिया था, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जाकर के चेक कर लेना, उससे आपको पता चल जाएगा कि हम कैसे पहचान सकते हैं market सही है या फिर खराब, ठीक है। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, और मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंफॉर्मेटिव वीडियो में। Till then good bye, see you soon.